नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. दैनिक राशिफल सबसे पहले जानते हैं दैनिक पंचांग के बारे में। 11 फरवरी 2024 रविवार का दिन है। माघ माह के शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि और नक्षत्र है शतभिषा। शिव नामक योग बन रहा है। अभिजीत मुहूर्त है दोपहर बारह तेरह से दोपहर बारह संतावन तक और राहु काल का समय शाम चार बजे से शाम पाँच तीस तक। राहु काल के समय में कोई भी नया और शुभ कार्य ना करे, विघ्न आ सकती है। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। तो वृश्चिक वालों, आज न्याय के देवता और सूर्यपुत्र शनिदेव अस्त होने जा रहे हैं कुंभ राशि में। तो शनिदेव जब अस्त होंगे तो आपके ऊपर इसका प्रभाव भी पड़ेगा। तो जब 11 फरवरी को शनिदेव कुंभ राशि में अस्त होंगे तब 18 मार्च को वो उदित होंगे, तब तक अस्त रहेंगे। तो आप वृश्चिक वालों, आपके लिए शनिदेव आपके तीसरे चतुर्थ भाव के स्वामी हैं और चतुर्थ घर में ही अस्त होंगे, यानी आपके ऊपर ढैया भी चल रही है। तो इनके अस्त होने से जीवन में थोड़ी आराम की कमी होगी। हो सकता है हल्की फुल्की समस्या हो घर परिवार में, तो चिंता ज़्यादा ना करें। शनि के अस्त होने के दौरान अपने माँ के बस स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा। लेकिन हम करियर की बात करें तो देखिए, मेहनत ज़्यादा है, काम का प्रेशर रहेगा और हो सकता है आपके सीनियर की शक्ति का भी आपको सामना करना पड़े। जो लोग व्यवसायी हैं, हर तरफ नज़रें बनाए रखें, ज़रूरत से ज़्यादा उधार वगैरह देना सही नहीं है। तो इन और रणनीतिक बनाकर आगे बढ़े तो ज़्यादा अच्छा है। हालांकि रिश्तों की बात करें तो जीवन साथी के साथ स्थिति आपकी बहुत अच्छी नहीं दिखती। मुमकिन है कि आप जितना ईमानदार रहेंगे रिश्ता उतना ही अच्छा है, लेकिन ज़्यादा उम्मीद मत कीजिए किसी से, तो ज़्यादा उत्तम रहेगा। और स्वास्थ्य के मामलों में दिन की शुरुआत योगा एक्सरसाइज से करें और अपने पीठ दर्द का थोड़ा ख्याल रखें तो ज़्यादा अच्छा है। हालांकि आप विदेश जाना चाहते हैं तो आपको बढ़िया मौका मिलेगा, प्लस पॉइंट ये है। और आपके स्वास्थ्य में कोई खास दिक्कत नहीं है, लेकिन कोई आर्थिक समस्या थी तो उस पर नज़रें बनाए रखें और बी पॉजिटिव रहें, हर तरफ नज़र रखें। अब बात करते हैं दैनिक राशिफल के बारे में। तो वृश्चिक वालों, आज का दिन थोड़ा सा भारी है। बेवजह का थोड़ा बहुत कार्य क्षेत्र में तनाव हो सकता है। नौकरी में उच्चाधिकारी से बेवजह नोकझोंक ना हो जाए, इसका भी ध्यान रखें। महत्वपूर्ण कार्यों में थोड़ी विघ्न बाधाएं हैं। कहने का तात्पर्य, आपका उम्मीद, आपका भरोसा, आपका आत्मविश्वास आपको आगे तो ले जाएगा, पर किसी भी तरह का तर्क वितर्क से दूर रहिएगा। और निर्माण संबंधी कार्य में आपको परिश्रम करना है, परिश्रम से सफलता प्राप्त होगी। वैवाहिक जीवन हालांकि ठीक है, रिश्तों में प्रेम बढ़ेगा। नौकरी करते हैं, हल्की फुल्की चुनौतियां हैं, इसलिए सावधानी से आगे बढ़िए। और सिंगल हैं तो आज आपको कोई प्रपोज कर सकता है या फिर विवाह तय होने की संभावना भी इसमें बन रही है, विवाह की बात चल सकती है। परिवार के सदस्यों के साथ आपकी सहानुभूतिपूर्ण चर्चाएं होंगी, बातचीत होंगी। भूमि संबंधी कोई मामला अगर अटका था वो बन सकता है। आज जल्दबाजी में बस निर्णय मत लीजिएगा, वरना आपको बाद में पछताना पड़ सकता है। आज ज़्यादा उदारता करेंगे तो लोग इसका फ़ायदा उठाएंगे और फिर आप पर ही भारी पड़ेगा, इसलिए थोड़ा कंजूस बने, ज़रूरत से ज़्यादा उदार ना बने आज के दिन कम से कम, और काम टालने से बचें। शुभ रंग सुनहरा, भाग्य साथ निभाएगा करीब साठ प्रतिशत और आज भाग्यांक तीन है। तो आज जुबान पर काबू रखें, जिनसे प्यार करते हैं उनसे उनकी परवाह तो आप करते हैं, लेकिन उनके साथ व्यवहार जरूर बढ़िया करें अगर आप उनके साथ वक्त बिताते हैं, कहीं साथ में जाते हैं तब। जो विद्यार्थी हैं पढ़ाई लिखाई पर फोकस बनाए रखें, समय आपके लिए अनुकूल चल रहा है, जितना मेहनत करेंगे उतनी सफलता।